महिला सम्मेलन और तप अभिनंदन कारिक्रम गुर्वार को आचर्य महाश्रमन की सूशिश्या साध्वी जिन्बाला के सानिक्र में तेरा पंथ महिला मंदर अजमेर के और से आयुजित किया गया साध्वी काया तेरा पंथ भवन में चार माँ का प्रवास रहा इस बीच साध्वी की प्रेणा से अनिक कारिक्रम आयुजित हुए अनुवरत प्रेक्षा ध्यान आदी के माध्यम से अजमेर की जनता को अनिक प्रेकार से जीवन उत्थान के लिए प्रेणादाई और वर्तमान के तनावपुर्ण जीवन को सुक शांती से बिताने के अनिक टिप्स बताया हम अचरेश्री महास्रमन जी के नेत्रित्व में चलने वाले तेरा पंथ धार्मसंग की शिश सदश्याई हैं और यहां अजमेर चातुरमास में अनेक कार्यक्रम यहां आयोजित हुए उन्ही कार्यक्रमों में एक कार्यक्रम यह है महिला सम्मेलन रखा हुआ है इस महिला सम्मेलन में हमारा उद्देश्य यह होता है कि हर घर हर परिवार में शुक शान्ती और अमन चैन रहे परिवारों में आपसी व्यवहार समझोता गृत्ती शहिश्यूता और स्नेह भावना बढ़ती रहे इसलिए हम यह महिला सम्मेलन रखते हैं और इस महिला सम्मेलन के दरम्यान हम प्रत्तेक महिला के जीवन को मोरना चाहते हैं ब्रेन वाशिंग करना चाहते हैं, जैसे जैसे वो सुनते हैं, तो उनके भीतर में सहज अपने जीवन में बदला राने का भाव पैदा होता है, सास, बहु, पती, पतनी, घर में, बच्चे, उन सब के बीच में एक महिला, अपना जीवन कैसे जिये, और उन सब को कैसे अपने नेत्रित्व में उंचाईयों को चुने के लिए, संसकारी बनाने के लिए प्रयत्न करें, इसके लिए भी महिला को जागना जरूरी होता है। अनूरत समीती, महिला मंडल, कन्या मंडल, क्यान शाला के बच्चे सभी ने बहुत अच्छी प्रस्तुतियां दी। साध्य शीजी ने हमें महिला समाज को मोटिवेट किया हैं, महिला को कैसे महिलाओं में कैसे जागरती आए और कैसे वे अपने गर पूरे परिवार का संचालन अच्छे तरीके से कर पाती हैं, इसके बारे में हमें बताया। एक महिला ही पूरे घर परिवार की संचालिका होती है, वे अगर समझदार हैं तो अपने बच्चों पुरुषवर्ग को अपनी सही दिशा में ढाल सकती हैं, इसी और अच्छा सब हर फिल्ड में वे अच्छा कर सकती हैं, इस महिला दिवेशन का यही उद्दिश्य था कि म सब्सक्राइब करें, साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम ख़बरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें, यहां न्यूज आपको कैसी लगी? इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिए और इस वीडियो को लाइक वर शेय करें